नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्क्रीन का जो ये प्रश्न है, मध्य प्रदेश में बालाघाट का मजाज खंड क्षेत्र किस खनिज का उत्पादन करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, यह मैंगनीज का उत्पादन करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो का पहला प्रश्न है, कान्हा केसली किस वर्ष राष्ट्रीय उद्यान बना था या राष्ट्रीय उद्यान कान्हा केसली की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि 1955 में कान्हा केसली राष्ट्रीय उद्यान बना था। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस स्थान में प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर बनाया गया? किस नगर में बनाया गया? तो ऑप्शन आपके सामने A Shivpuri, B Khandwa, C Seoni या फिर डी मंदसौर। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि शिवपुरी में प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर बनाया गया। इसके बाद नेक्स्ट है, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में स्थित है या किस नगर में स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए ग्वालियर में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का नाट्य काठी है या फिर काठी किस क्षेत्र का नाट्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि मालवा क्षेत्र का नाट्य काठी है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का एकमात्र गांजा उत्पादक जिला कौन सा है? गांजा उत्पादक जिला कौन सा है? तो option A Mandla, B Khargone, C Betul या फिर डी खंडवा। तो इसका इसका सही आंसर ऑप्शन बी, यानी कि खारगोन जिले में गांजा का उत्पादन होता है। इसके बाद अगले प्रश्न पर चलते हैं, मध्य प्रदेश में किस सॉरी मध्य प्रदेश में स्थित खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? Option A Chola, B Chanakya, C Chandel या फिर डी पल्लव। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी है, चंदेल वंश के शासकों ने करवाया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सम्राट अशोक से संबंधित है? दोस्तों ऑप्शन भर्तृहरि की गुफाएं, बावन गजा या फिर मोती महल या डी सांची। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, सांची स्थान है जो कि अशोक के शासनकाल में बनाया गया था। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के किस नगर में प्रदेश का उच्च न्यायालय स्थित है? दोस्तों मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय स्थित कहाँ पर है? Option A Bhopal, B Jabalpur या फिर सी ग्वालियर या डी इंदौर। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, जबलपुर में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में किस जिले की जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों का सर्वाधिक प्रतिशत है? किस जिले में अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक प्रतिशत है? तो option A Mandla, B Bhind या सी झाबुआ या फिर डी छिंदवाड़ा। दोस्तों सर्वाधिक जन, अनुसूचित जनजाति वाला जिला है झाबुआ जिला। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय स्थित है दोस्तों, इसका सही आंसर ऑप्शन सी है, बुरहानपुर में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की निम्न नदी में से कौन सी नदी उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है? Option A Chambal, B Ken, C Kali Sindh या फिर डी इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी यानी कैन नदी उत्तर से दक्षिण की दिशा तरफ बहती है। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में लोह अयस्क उत्पादन करने वाला कौन सा जिला है? Option A Balaghat, B Betul, C Sidhi या फिर डी रीवा। तो इसका सही आंसर है option B Balaghat. Option A इसका सही आंसर है बालाघाट। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अफीम उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? अफीम उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? Option A Ujjain, B Raisen, C Mandsaur या फिर डी खंडवा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मंदसौर या मंदसौर में सर्वाधिक अफीम का उत्पादन होता है। इसके बाद नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यावरण न्यायालय कहाँ पर स्थित है? प्रथम पर्यावरण न्यायालय कहाँ पर स्थित है? Option A Jabalpur, B Indore, C Gwalior या फिर डी भोपाल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी है भोपाल में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में हीरा सर्वाधिक कहाँ उत्खनित किया जाता है या फिर कहाँ पर उत्पादित किया जाता है या फिर खुदाई होती है, कहाँ पर खोदा जाता है या कहाँ पर निकलता है, आप कुछ भी किसी भी तरीके से बोल सकते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यह मझगांव की खदान से निकलते हैं या फिर उत्खनित किए जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में संगमरमर किस स्थान पर अधिक उत्पादित होता है? मध्य प्रदेश में संगमरमर किस स्थान पर सर्वाधिक उत्पादक या अधिक उत्पादित होता है? तो option A Chhindwara, B Jabalpur, C Betul या फिर डी ग्वालियर। इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, जबलपुर में उत्पादन होता है सर्वाधिक।
इसके बाद अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश की उर्मिला परियोजना किस राज्य की सहयोग से बनी है? Option A Orissa, B Maharashtra, C Uttar Pradesh या डी बिहार। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सहयोग से उर्मिला परियोजना संचालित की गई। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर बजाज टेम्पो का कारखाना स्थापित किया गया? बजाज टेम्पो का कारखाना स्थापित किया गया दोस्तों ए मंडीदीप, बी पीथमपुर या फिर सी मस्के या डी मेघानगर। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी पीथमपुर में बजाज टेम्पो का कारखाना स्थापित किया गया। इसके बाद अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में ब्रज भाषा नहीं बोली जाती है? दोस्तों option A Morena, B Bhind, C Datia या फिर डी ग्वालियर। दोस्तों ब्रज भाषा नहीं बोली जाती। दोस्तों यह दतिया जिले में ब्रज भाषा नहीं बोली जाती, बाकी के तीनों जिलों में बोली जाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, भगौरिया नृत्य किस जिले के आदिवासियों का नृत्य है या किस जिले के आदिवासियों द्वारा किया जाता है? Option A Jhabua, B Balaghat, C option Mandla या फिर डी खंडवा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि झाबुआ जिले में जो जनजाति पाई जाती है उनका भगौरिया नृत्य है। इसके बाद नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में स्थित भारत भवन किस से संबंधित है? ललित कला, बी प्रदर्शनकारी कला या फिर सी साहित्य या डी ये सभी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, सभी से संबंधित है। यहाँ पर साहित्य भी है, ललित कला भी है और प्रदर्शन प्रदर्शनी भी लगती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में एस बाग स्टेडियम कहाँ स्थित है? एस बाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? Option A Indore, B Bhopal, C Jabalpur या फिर डी सतना। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, यह भोपाल में स्थित है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर जोगेश्वरी देवी का मेला आयोजित होता है? जोगेश्वरी देवी का मेला कहाँ पर आयोजित होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यह दोस्तों चंदेरी में आयोजित होता है। इसके बाद अगला प्रश्न, प्रसिद्ध ध्रुपद गायक कुमार गंधर्व किस स्थान से संबंधित थे? प्रसिद्ध ध्रुपद गायक कुमार गंधर्व किस स्थान से संबंधित थे? Option A Khandwa, B Dewas, C Maihar या डी ग्वालियर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यह दोस्तों देवास से संबंधित थे। इसी के साथ दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।